To our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं UP Warriorz versus Royal Challengers Bangalore WPL match की और क्रिएट करने वाले हैं मल्टीपल ग्रैंड लीग की टीम्स। तो पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आएगा। अगर हम बात करते हैं वेन्यू की, so doctor D Y Patil sports academy में मैच खेला जाएगा। अब अब जैसे जैसे टूर्नामेंट आगे प्रोग्रेस कर रहा है तो विकेट जो है पुरानी होती जा रही है और डीवाई पाटिल में स्टार्टिंग के ओवर में स्विंग मौजूद रहती है और जैसे जैसे मैच प्रोग्रेस करेगा तो स्पिनर्स भी जो है वो गेम में आ सकते हैं। सो जैसे पहले बहुत ज्यादा हाई स्कोरिंग मैचेस हो रहे थे, अब धीरे धीरे करके थोड़े कम रन बनने स्टार्ट हो जाएंगे। अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पे जरूर जुड़ जाइएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। अगर हम बात करें यूपी वॉरियर्स की playing 11 की, तो यहाँ पर चार में से अभी तक दो मैच जीते हैं। आ, मुझे लगता है सेम playing 11 के साथ जाना चाहेगी लास्ट मैच की। अगर टीम चाहे तो यहाँ पर शबनम इस्माइल की जगह जो है ग्रेस हैरिस को जो है खिला सकती है, अदरवाइज और कोई चेंज होता हुआ यहाँ नजर नहीं आ रहा है। वहीं अगर बात करें आरसीबी की, तो पांच में से पांच मैच हारी है, बट स्टिल अभी भी आउटसाइड चांस है कि क्वालिफाई कर सकती है। सो अब लगातार मैचेस जीतने होंगे और जो दूसरी की टीम दूसरी टीम है उन्हें कुछ मैचेस हारने होंगे। तो ये एक तरीके से डू और डाई मैच रह बन गया है यहां पर आरसीबी के लिए और जो है सेम टीम के साथ जो है उतरना चाहेगी। आपने क्या ध्यान रखना है जब आप ग्रैंड लीग टीम्स क्रिएट कर रहे हैं तो आपने ध्यान क्या रखना है। देखो वुमेन्स मैच में ना टीम्स काफी हद तक जो है सेम रहती हैं, क्योंकि अगर 22 खिलाड़ी हैं तो 22 में से आप ये मान के चलिए 15-16 ही खिलाड़ी ऐसी होती हैं जो पॉइंट्स देती हैं। 5-6 खिलाड़ी हमेशा ऐसी होती हैं जो सिर्फ टीम में सिर्फ इसलिए होती है कि 11 प्लेयर पूरे करने होते हैं, ठीक है। तो आपने बहुत सारे चेंजेस नहीं करने होते ग्रैंड लीग में। जो कल टीम्स भी आपको दी थी मैंने टेलीग्राम पे, काफी अच्छा करके गई। एक टीम ऐसी भी थी जिसमें सिर्फ अगर स्नेह राणा होती तो आप मेगा ग्रैंड लीग विन कर जाते। तो बस एक दो प्लेयर का ही फर्क है। तो ग्रैंड लीग में बहुत सारे चेंजेस नहीं करने हैं, डिफरेंट कॉम्बिनेशन बनाएंगे और उसमें जो है माइनर चेंजेस करेंगे और जो है उसी से ग्रैंड लीग हम विन कर सकते हैं। तो इस मैच में और इस मैच में होगा बीस हजार रुपए का फ्री गिव अवे और अब इंडिया का भी मैच आने वाला है, उसमें होने वाला है एक लाख रुपए का फ्री गिव अवे। कहां पर होगा? होगा Vision11 ऐप पे। बेस्ट ऐप है स्मॉल लीग खेलने के लिए। अगर आपके पास ये ऐप नहीं है तो डाउनलोड कर लो। अब चेन्नई की भी पार्टनर बन चुकी है तो काफी अच्छे ऑफर्स आएंगे आईपीएल में, तो तुरंत डाउनलोड कर लो। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, FORTUNE refer code है F O R T U N E, इसके थ्रू साइन अप कर लेना। पांच सौ रुपए का साइन अप बोनस भी आपको मिल जाएगा। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी मल्टीपल ग्रैंड लीग की टीम। सो, मैंने आपके लिए सात ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन बनाए हैं। आप चाहें तो एक आधा चेंज कर, अभी कर सकते हैं, रैंक क्लैश से भी बचोगे, और आप चाहें तो और भी कॉम्बिनेशंस बना सकते हैं। तो अगर पहला कॉम्बिनेशन देखें तो यहाँ पर जो है इस टीम में हमने क्या किया है कि पेरी को कैप्टन करके मैग्राथ को वाइस कैप्टन किया है। इस टीम में हमने देविका वैद्य को लिया है एज अ डिफरेंशियल, बाकी और जो है बेस प्लेयर ही हमारे पास रहेंगे।
अब बात करते हैं नेक्स्ट कॉम्बिनेशन की। सो इसमें हमने जो है दीप्ति शर्मा और एक्लिस्टोन को कैप्टन वाइस कैप्टन किया है, क्योंकि स्पिनर्स भी अब धीरे धीरे गेम में आने वाले हैं और यहाँ पर रा, राजेश्वरी गायकवाड़ जो एक और स्पिनर है उनको भी हमने अपनी टीम में रखा हुआ है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन पे चलते हैं। सो यहाँ पर हमने क्या किया है, मैगराथ को कैप्टन किया, वाइस कैप्टन जो है हमने पेरी को किया हुआ है। इस टीम में भी हमने वैद्या को ट्राई किया हुआ है और रेणुका सिंह ठाकुर को भी हमने इस टीम में रखा है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन की बात करें तो यहां पर जो है एलिस पेरी क्योंकि फेवरेट कैप्टन है इस मैच की, तो यहां पर कैप्टन उनको ही किया है। वाइस कैप्टन हमने स्मृति मंधाना को रखा है, क्योंकि स्मृति मंधाना अभी तक बिल्कुल फ्लॉप रही है, लेकिन ऐसा नहीं है, रन जरूर कर सकती हैं क्योंकि बड़ी खिलाड़ी हैं। तो इस टीम में हमने जो है और हीली को ड्रॉप करके हमने दूसरी ओपनर देविका वैद्य को इस टीम में रखा हुआ है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन पे चलते हैं। तो यहां पर हमने क्या किया है, एक्लेस्टोन को कैप्टन किया है और सोफी डिवाइन को हमने वाइस कैप्टन किया हुआ है। इस टीम में हमने एस आशा जो जो लास्ट मैच में अच्छा करके आई है तो उनको भी हमने अपनी टीम में रखा हुआ है, काफी कम उनका सिलेक्शन है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन पे चलते हैं। तो अगेन जो है यहाँ पर एस आशा को रखा हुआ है और एस पाटिल, दोनों ही जो है काफी कम सिलेक्शन है, लेकिन दोनों में पोटेंशियल है विकेट्स निकालने की। और जो है कैप्टन जो है सेफ ही रखे हैं, पेरी को कैप्टन, वाइस कैप्टन हमने दीप्ति शर्मा को रखा हुआ है। इस टीम में हमने अंजलि सरवानी को भी रखा है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन की बात करते हैं तो ये काफी रिस्क लिया है इस इस वाले कॉम्बिनेशन में। तो इसमें हमने बैटर को यहाँ पर स्मृति मंधाना जो बिल्कुल फॉर्म में नहीं है उनको कैप्टन किया है और नवगिरे जो पावर हिटर है यहाँ पर यूपी की तरफ से उनको हमने वाइस कैप्टन किया हुआ है। इसमें हमने रिस्क लिया है, बाकी जो कैप्टन वाइस कैप्टन है वो मोस्टली जो है वही कॉम्बिनेशन चलाया है जो अच्छा कर सकते हैं। ये एक थोड़ा रिस्की कॉम्बिनेशन है। तो आप इसी तरीके से मल्टीपल कॉम्बिनेशन क्रिएट कर सकते हैं वुमेन्स मैचेस में और एक से दो माइनर चेंजेस करके आप ग्रैंड लीग विन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से बेस्ट चॉइस कैप्टन कौन होने वाला है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best.